हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने Indian systems of medicine के बारे में। तो हम देख रहे थे अपनी herbal drug technology B pharmacy six semester और यहाँ हमारी यूनिट फर्स्ट चल रही थी। तो यूनिट फर्स्ट का ये है हमारा पार्ट थ्री यानी कि chapter three Indian systems of medicine. तो आज हम बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जो भी है डायरेक्टली इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को ही सॉल्व करेंगे। तो देखा गया यहाँ पर दो हमारे मेन क्वेश्चन बनते थे। पहला हमारा था write the basic principle involve in Ayurveda, Siddha, Unani and homeopathy. अब ये चारों दे दिए, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट हमारा था वो था इसमें आयुर्वेदा वाला, जिसको हम डिटेल्स में बात करेंगे। Then second पे हमारा आता था सिद्धा वाला, इसको भी हम थोड़ा अच्छे से समझेंगे। बाकी यूनानी और होम्योपैथी को हम शॉर्ट में दो नंबर के अकॉर्डिंग समझ लेंगे क्या होता है कैसे होता है। उसके बाद हमारे यहाँ पर बनते थे प्रिपरेशन एंड स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ। तो यहाँ पर टोटल हमारे छः ड्रग दिए गए थे इस वाले पार्ट में। तो चार हमने यहाँ मोस्ट इंपोर्टेंट में लिख दिए थे, जिसमें से हमारा सबसे इंपॉर्टेंट आता था अरिष्ट एंड असवा वाला। तो इसको हम यहाँ पर डिटेल्स में Cover करेंगे और साथ में इनको भी हम शॉर्ट शॉर्ट में देख लेंगे। तो ये हमारे टोटल इसी के क्वेश्चन। तो चलिए इनको सॉल्व करते हैं, लेकिन उससे पहले हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल carewell pharma में। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं इस पूरे के पूरे जो पार्ट है इसका इंट्रो की आखिर ये Indian systems of medicine actual में चीज़ क्या होती है। तो देखो, अगर आप यहाँ नाम से ही समझो क्या लिखा है, Indian systems of medicine, यानी कि देसी बोला जाए तो बोल सकते हैं कि इंडिया के अंदर जो भी दवाइयों के सिस्टम्स हैं, यानी कि जो भी मेडिसिन का चलन वगैरह वो सारे के सारे हमारे इसके अंदर आते हैं, उन्हीं को हम बोलते हैं इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन। नहीं समझे चलो कोई बात नहीं, थोड़ा सा और अंदर को समझते हैं। तो जैसा आप सभी लोग जानते हैं कि आजकल जो दवाइयाँ चल रही हैं, मोस्टली दवाइयाँ जो भी आप आ, मेडिकल वगैरह से लोगे जो भी चल रही हैं वो सारी की सारी एलोपैथी हैं और उनको बहुत लोग जो है अंग्रेजी दवाइयाँ भी बोलते हैं, क्योंकि वो जो भी चलन आजकल चल रहा है वो हमारा फॉरेन से आया था। लेकिन हमारे यहाँ की जो बेसिकली दवाइयाँ थी वो कौन सी थी, जड़ी बूटियों वाली थी, पेड़ पत्तों से हमारी बनाई जाती थी और बिल्कुल देसी दवाइयाँ थी, कभी कुछ खाने को देते, वो सारा का सारा सिस्टम हमारा किस में आता था, आयुर्वेदा में आता था। तो अब यहाँ पर यह समझो कि जो जो ऐसी दवाइयों के सिस्टम है या जो जो ऐसी दवाइयाँ हैं जो बेसिकली हमारे इंडिया में ओरिजिनेट हुई हैं, यानी कि इंडिया में ही बनी है, इंडिया से ही निकली हैं, डेवलप हुई हैं, वो सारे के सारे सिस्टम्स हमारे कहलाते हैं Indian systems of medicine. उसके साथ में अगर कुछ ऐसे और सिस्टम्स हैं जो हमारे इंडिया के बाहर से आए थे लेकिन इंडिया में आके वो इंडिया के कल्चर में घुल मिल गए, एसिमिलेटेड हो गए, तो उनको भी हम जो है इसी के अंदर इंक्लूड करेंगे, यानी कि उनको भी हम बोलेंगे Indian systems of medicine. तो सिंपल आप समझ गए होंगे कि ऐसी दवाइयों के सिस्टम जो हमारे इंडिया में या तो ओरिजिन हुए या इंडिया के बाहर से आके इंडिया के अंदर घुल मिल गए, आपस में मतलब एकदम उसी में इंक्लूड हो गए, तो वो दोनों के दोनों सिस्टम हमारे कहलाते हैं Indian systems of medical medicine कहलाते हैं। अब ये सिस्टम्स का बेसिकली काम क्या था, तो एक तो था जो दवाइयों के बारे में होता है, देखो एक तो है लोगों को ठीक करना, आप भी जानते हो, यानी कि जो एलोपैथी वगैरह है, दवाइयाँ हैं, मेडि मेडिसिन है, वो सब क्या कर रही हैं, वो लोगों को ठीक कर रही हैं। लेकिन एक और उसका पर्पज होता है, वो होता है नॉलेज वाला। अब जैसे हम लोग स्टडी कर रहे हैं बी फार्मेसी, तो हम एलोपैथी पढ़ रहे हैं एक्चुअल में, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग नॉलेज ले रहे हैं। ऐसा तो नहीं है कि भाई आप दवाइयों के बारे में पढ़ रहे हो तो डेली आप खा रहे हो कि भाई पैरासीटामोल के बारे में पढ़ा तो भाई खा लेते हैं, दो तीन अच्छे समझ आएगा।
आप नॉलेज ले रहे हो। तो इन सिस्टम्स का बेसिकली ये मतलब था कि ये नॉलेज प्रोवाइड करते हैं और इनके मेनली अप्रोच के बेनिफिट्स मिले। और जो प्लांट और मिनरल्स थे हमारे, यानी कि जैसे आपको पता होगा जो भी हमारे इंडिया के थे वो मोस्टली हमारे नेचुरल रिसोर्स पे ज़्यादा मतलब डिपेंड थे। जो भी है ना नेचुरल चीज़ें जैसे प्लांट पौधे हो गए या कोई मिनरल्स वगैरह हो गए, उनका ज़्यादा यूज़ करते थे दवाइयों के रूप में। तो वही था कि उनके बारे में पूरी हमको नॉलेज मिले, उनसे कैसे फ़ायदा उठाएँ, कैसे दवाई बनाएँ, कैसे किसी को ट्रीट करें, क्योर करें, ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन हमें उनसे मिल सके। तो इसीलिए ये हमारे पूरे स्टडी की जाती है Indian systems of medicine के बारे में। अब देखा गया यहाँ पर टोटल हमारे जो है छः सिस्टम इसके अंदर आते हैं, जिनको हम शॉर्ट में जो है आयुष नाम से बोलते हैं। अब आयुष पे ए से आ जाता है हमारा आयुर्वेदा, बाई से आता है हमारा योगा सिस्टम, यू से आता है यूनानी सिस्टम, एस से आता है हमारा सिद्धा सिस्टम, और यहाँ पे एच सॉरी यहाँ पे एस से हमारा आता है यहाँ पे होम्योपैथी वाला। साथ में एक और यहाँ पे बनता है, वो बनता है नेचुरोपैथी वाला, जिसकी यहाँ पर एन नहीं आ पाई। तो इस तरह आप याद कर सकते हो। उसके बाद जो हमारा सिलेबस है अभी जो वाला ये इसमें हम पढ़ रहे हैं, इसमें बेसिकली चार हमारे मेन दिए हैं। पहला हमारा है आयुर्वेदा, फिर दिया है सिद्धा, फिर दिया है यूनानी और फिर दिया है होम्योपैथी। और इसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट हमारे हैं आयुर्वेदा और सिद्धा। तो चलिए अब पहले हम अपने यानी कि Ayurveda Siddha Ayurvedic system of medicine के बारे में समझते हैं। तो देखो जो हमारा आयुर्वेदिक सिस्टम है वो हमारा जो है ओल्डेस्ट सिस्टम है दवाइयों का। अब कई लोगों का मानना है कि सिद्धा हमारा ओल्डेस्ट है, कई लोगों का मानना है कि आयुर्वेदा। तो ये डिबेट तो चलती रहेगी, आप बस दोनों में लिख देना कि it is the oldest system of medicine, यानी कि सबसे पुराना हमारा सिस्टम है और ये लगभग हमें नाइन हंड्रेड बी सी में एग्जिस्टेंस में आया था। अब अगर हम वर्ड से मतलब समझें कि आयुर्वेदा क्या कहता है, तो आयुर्वेदा दो चीज़ों से मिलकर बना है। पहला हमारा आता है आयुर एंड सेकंड हमारा आता है वेदा। तो आयुर का मतलब होता है लाइफ, यानी कि ज़िंदगी जो हम सब लोग जी रहे हैं, और वेदा का मतलब होता है वेद पुराण, यानी कि साइंस, यानी कि ज्ञान, यानी कि टू गेन नॉलेज। यानी कि सिंपल हम बोलें तो आयुर्वेदा एक हमारा विज्ञान है, साइंस है, ज़िंदगी का साइंस है, यानी कि लाइफ, साइंस ऑफ लाइफ, यानी कि जो हम सब लाइफ जी रहे हैं उसी का है। तो अगर इससे हम समझें तो क्या कहना चाहता है आयुर्वेदा। आयुर्वेदा कहता है कि जो आपकी ज़िंदगी है या जो भी आपका लिविंग बींग्स है, सारा कुछ है, उससे आप नॉलेज गेन करो और उससे आप सीखो कि ज़िंदगी कैसे जीते हैं। नहीं समझे? चलो इसके अंदर की जब कहानी समझेंगे तब आपको ये और अच्छे से समझ आएगा। बाकी अभी सिंपल समझ लो कि Ayurveda is a science of life, यानी कि ये हमारी ज़िंदगी की क्या है, साइंस है। जो हम कुछ जी रहे हैं, जो भी ज़िंदगी जी रहे हैं, वो पूरे की पूरी साइंस हमारी इसी आयुर्वेदा के अंदर आती है। कैसे आती है ये मैं आपको आगे बताऊंगा। उसके बाद बात करें तो जो हमारे आयुर्वेदा है उसके फादर माने जाते हैं चरक। चरक जी, जिन्होंने हमारी किताब लिखी थी चरक संहिता, जिसके अंदर सारी की सारी इन्फॉर्मेशन हमारी लिखी हुई है किसकी, आयुर्वेदा के बारे में, कौन सी दवा कैसे, सारी की सारी। उसके बाद एक और किताब है जिसका हमारा बहुत कंट्रीब्यूशन है इसी आयुर्वेदा में, उसका नाम क्या है, सुश्रुता संहिता। और इसको भी लिखा था हमारे कौन थे, सुश्रुता जी थे, जो हमारे एक्चुअल में फिजिशियन वगैरह थे, बहुत ही दोनों महान लोग हैं काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। तो इन दोनों बुक का काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूशन हमारे आयुर्वेदा में और इसके प्रिंसिपल वगैरह में। तो अब ये आप बेसिक समझ गए नॉलेज। अब हमारा आता है प्रिंसिपल ऑफ आयुर्वेदा, और इसी के ऊपर बेसिकली क्वेश्चन भी आ जाता है। और पिछली बार शायद एच पी टी यू में टेन मार्क्स में क्वेश्चन आया है प्रिंसिपल ऑफ आयुर्वेदा के ऊपर, तो इसको हम अच्छे से समझेंगे। अब देखो मैंने यहाँ छोटी छोटी चीज़ें लगाई हैं जिससे आपको ये पूरा सिस्टम एकदम याद हो जाएगा अभी के अभी। तो प्रिंसिपल हम समझते हैं, आप समझो यहाँ पी टी जी, यानी कि प्रिंसिपल तीन है जी।
प्रिंसिपल तीन है जी। तो पी से हमारा आता है पंच महाभूत। क्या आता है? पहला हमारा इसमें आता है पंच महाभूत। टी से हमारा आता है त्राइदोष और जी से हमारा आता है गुण रस सिद्धांत। अब ये क्या होते हैं इसके अंदर हम पढ़ेंगे। पहले आप समझो कि तीन बेसिक प्रिंसिपल हैं इसके। पहला हमारा आता है पंच महाभूत, सेकंड हमारा आता है त्राइदोष त्रिदोष और थर्ड हमारा आता है गुण रस सिद्धांत, गुणा रस सिद्धांत। अब इसके अंदर की कहानी हम समझते हैं। तो पहले नंबर पे हमारा आता है पंच महाभूत। तो अगर इसको हम डिवाइड करें तो पंच प्लस महाभूत, तो पंच से तो हमारा हो गया पाँच और महाभूतास को बोला जाता है यहाँ पर एलिमेंट्स बोला जाता है। यानी कि अकॉर्डिंग टू इस वाले प्रिंसिपल, यानी कि पंच महाभूतास के अकॉर्डिंग क्या है कि पूरी की पूरी जो दुनिया है या ब्रह्मांड है वो हमारा पाँच बेसिक एलिमेंट्स के द्वारा बना हुआ है। और वो हमारे कौन से होते हैं? पृथ्वी, जल, पृथ्वी अर्थ हो गया, फिर हमारा जल आता है वाटर, फिर हमारा आता है वायु आकाश, फिर अग्नि फायर और आकाश स्काई। यानी कि हमारा जो शक्तिमान था आप लोगों को तो याद ही होगा, वो भी हमारा इन्हीं के द्वारा बना था, इसलिए वो सबसे ज़्यादा शक्तिशाली था और नेचुरली इतना ज़्यादा शक्तिशाली था। तो और ये सब हमारे मतलब ये इनका मानना है कि ये पूरी की पूरी दुनिया हमारी इससे बनी है और जो हमारी खुद की बॉडी है, ह्यूमन बॉडी है, वो भी हमारी इसी से बनी है। यानी कि जो कोई भी चीज़ है इस पूरी की पूरी दुनिया में वो सब हमारी इन्हीं पाँच एलिमेंट्स के द्वारा मिलकर बनी है। तो आप इसीलिए इसको बोला जाता है साइंस ऑफ लाइफ, यानी कि ज़िंदगी का विज्ञान है कि पूरी ज़िंदगी को इन्होंने बता दिया कि पूरा जो ब्रह्मांड है, पूरी यूनिवर्स है, वो हमारी इन पांच चीज़ों से मिलकर बनी है। हमारी जो बॉडी है उन भी वो भी इन पांच चीज़ों से मिलकर बनी हुई है। बाकी ये जो हमारे फाइव एलिमेंट्स है ये हमारी बॉडी में एक बैलेंस में प्रेजेंट होते हैं, परफेक्ट बैलेंस में प्रेजेंट होते हैं। अब अगर ये बैलेंस बिगड़ जाता है तो समझ लो यहाँ पर बीमारियाँ और इलनेस वगैरह कॉज हो जाते हैं। अब जनरल चीज़ समझो, मान लो आपके मान लो जैसे मान लो आपको अभी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, ठीक है, तो आप चाहोगे कि वहाँ थोड़ी बहुत हमारी हवा चले और थोड़ी बहुत बारिश हो जाए जिससे मौसम एकदम बराबर हो जाए। तो आप भी चाहते हो ना कि भाई बैलेंस में नहीं चीज़ें। आप सोच लो कि ज़्यादा ही बारिश होती जा रही है, दो तीन दिन हो गए बारिश, तो उससे क्या हो गया, बारिश ज़्यादा पानी ज़्यादा हो गया, पानी अगर ज़्यादा हो गया, लिमिट से ज़्यादा हो गया, बाढ़ आएगी भाई, पानी ज़्यादा भर जाएगा, जगह वगैरह सब बंद हो जाएंगी। तो यहाँ पर क्या आपको हर एक चीज़ बैलेंस में चाहिए, या आप रियल लाइफ में मतलब प्रूव कर सकते हो। हवा अगर नॉर्मल चल रही तो अच्छा है, ठंडी ठंडी, लेकिन जब आंधी तूफानों की तरह हवा चलने लगी तब बिल्कुल हो गया। और अगर बिल्कुल ही बंद हो जाए हवा तब तब भाई कहोगे सांस ही नहीं आ रही, अच्छा नहीं लग रहा बिल्कुल ही है। तो यहाँ पर देखा गया कि हर चीज़ हमारी बैलेंस में होनी चाहिए, तभी हम लोगों की सबकी ज़िंदगी अच्छी चलती है। अगर ये बैलेंस बिगड़ता है तो या तो कोई बीमार होता है या अनहेल्दी मतलब इन्वायरमेंट वगैरह हो जाता है। तो इस सिद्धांत पर हमारा पहला काम करता है ये वाला आयुर्वेदा पंच महाभूत पे। सेकंड हमारी चीज़ आती है यहाँ पर त्रैदोष वाली, त्रिदोष। तो त्रिदोष को अगर देखा जाए तो त्रि तो हमारा तीन हिंदी वर्ड है, एक त्रि यानी कि थ्री, दोष मतलब होता है रोग, यानी कि कोई भी प्रकार की डिसीज वगैरह वो हो। तो अकॉर्डिंग टू दिस, इसके अनुसार क्या है कि जो हमारी बॉडी है, जो हमारे पांच एलिमेंट्स थे, वो पांच एलिमेंट्स हमारे कॉम्बिनेशन में प्रेजेंट होते हैं हमारी बॉडी में, और वो हमारे तीन तरह से प्रेजेंट होते हैं। एक होता है कफ, एक होता है वात, एक होता है पित्त। और ये हमारी बॉडी के तीन दोष आप मान सकते हो, यानी कि तीन गुण भी बोल सकते हैं या तीन दोष बोल सकते हो। अब ये हमारे कॉम्बिनेशन में प्रेजेंट होते हैं। अब इसको याद करने के लिए मैंने एक चीज़ बताई है, यहाँ पर सिंपल समझो, हमारा आपको एक वर्ड याद रखना है के बी पी। क्या याद रखना है? के बी पी, के बी सी, के बी ऐसे याद होगा ना, तो आपको के बी पी वर्ड याद रखना है। अब के से हमारा होता है कफ, वी से हमारा होता है वात और पी से हमारा होता है पित्त, यानी कि कफ वात पित्त, कफ वात पित्त। आप ऐसे रट्टा भी लगा लो तो के बी पी वर्ड आपको याद रखना है, यानी कि जो त्रैदोष में हमारे तीन आते हैं के बी पी, अब इसके अंदर आपका आता है ईवास एफ डब्ल्यू, ईवास ये वर्ड आपको याद रखना है, ईवास एफ डब्ल्यू। अब यहाँ पे ऐसे दो दो का जोड़ा बनाते जाना है। के से हमारा आता है कफ, तो कफ हमारा दो एलिमेंट यानी कि ईवास यानी कि अर्थ एंड वाटर को अपने अंदर कंट्रीब्यूट करके रखता है। फिर हमारा आता है बात, इसके अंदर हमारे आते हैं एयर प्लस स्काई आते हैं। फिर हमारा आता है पित्त, इसके अंदर आते हैं फायर प्लस वाटर आते हैं। तो मैंने यहाँ शॉर्ट बताया था, खुद भी मुझे इसी से मैंने मतलब यहाँ पे ये याद किया था एक टाइम पे। तो के बी पी हमारा आ जाता है के वी पी इवास, तो के से हमारा आ जाता है E W earth and water, V से हमारा आ जाता है वात और वात में आ जाते हैं ए एस यानी कि एयर प्लस स्काई, और पी से हमारा आ जाता है पित्त, पित्त में आ जाता है एफ डब्ल्यू यानी कि हम फायर प्लस वाटर। और ये तो आप तीसरा वाला आप ऐसे याद कर सकते हो ईवास के बाद ट्रिपल आर में जो भाई आपको बताइए सभी ने देखी होगी मूवी, तो उसमें हमारे एक fire and water, fire Ramcharan और वाटर हमारा कौन हो गया, एन टी आर हो गया, दोनों मिलकर हमारे पित्त बनते हैं। तो इस तरह आप यहाँ पर याद कर सकते हो। तो बेसिकली हमारे फाइव एलिमेंट्स पूरी ह्यूमन बॉडी में प्रेजेंट होते हैं और वो कॉम्बिनेशन में प्रेजेंट होते हैं कफ वात पित्त के, यहाँ पे तीनों समझ गए। अब यहाँ पर इन तीनों को मिलाकर जो बोला जाता है वो बोला जाता है त्राइदोष। अब ऐसा क्यों है? अगर ये तीनों चीज़ें हमारी बॉडी में एक कॉम्बिनेशन में और बैलेंस में प्रेजेंट है तो तो हमारी बॉडी ठीक है, लेकिन अगर ये बैलेंस बिगड़ता है, कुछ भी होता है, तो हमारी बॉडी अनहेल्दी कंडीशन में चली जाती है या कोई बीमारी कॉज हो जाती है। तो बस आयुर्वेदा का यही काम है कि वो ट्राई करता है कि इनको बैलेंस बना के रखें, और मान लो अगर कोई बीमार हो जाता है तो वो क्या करेगा। अभी यहाँ पर मैंने मतलब डायग्नोस कैसे करना है ये सारी इतनी डिटेल्स में बातें नहीं लिखी, क्योंकि हमें सिर्फ जो है इसका बेसिक प्रिंसिपल पढ़ना था। तो डायग्नोस भी आयुर्वेदिक की तरह से हो जाता है और सारा कुछ करने के बाद हम जो इसमें इलाज करते हैं वो ट्राई करते हैं कि इन तीनों को बैलेंस कर सकें और फिर से जो कोई पर्सन है उसको ट्रीट कर सके, ठीक कर सके। तो अब हमको समझना है इन तीनों के बारे में। तो जो पहला हमारा कफ है, ये बेसिकली हमारी बॉडी के अंदर म्यूकस को आपको बताइए म्यूकस क्या चीज़ होती है, सारी चीज़ें म्यूकस को, फ्लूइड को, हीट को, इन सबको रेगुलेट करता है। और अगर कफ हमारी बॉडी में ज़्यादा कुछ हो जाता है तो यहाँ पे हमारा जॉइंट पेन हो सकता है, ब्रेन में कोई डिसीज़ हो सकती है, ड्रॉजीनेस वगैरह हो सकती है, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। सेकंड हमारा यहाँ पर आ जाता है बात वाला। तो जो वात है वो हमारा साइकिक और नर्वस सिस्टम को रेगुलेट करता है, और अगर ऐसा होता है तो सीएनएस में कोई प्रॉब्लम हो सकती है, हमारे हार्ट में, यूरिनरी ट्रैक्ट में या स्किन डिसीज वगैरह हो सकती है। फिर देन थर्ड आता है हमारा, इसको भी मैंने इसी वाले फॉर्मेट लिखा है के बी पी यानी कि कफा वात पित्त, जिससे आपको याद करने में आसानी हो। तो पित्त हमारा रेगुलेट करता है डाइजेशन को, टिश्यू बिल्डिंग मेटाबॉलिज्म को और एनर्जी प्रोडक्शन को। और अगर इसमें कोई भी गड़बड़ी या बढ़ जाता है तो ये लीड करता है एसिडिटी यानी कि डाइजेशन में पेट का आ गया, इनडाइजेशन कॉज कर सकता है यहाँ पे, फिर लीवर और स्किन प्रॉब्लम कॉज कर सकता है। बाकी मुझे शायद इन दोनों में थोड़ा डाउट लग रहा है, आप लोग एक बार जो है कंफर्म कर लेना, क्रॉस चेक कहीं से कर लेना, ठीक है। तो ये हमारे हो गए यहाँ पर त्राइदोष के बारे में। अब हमारे यहाँ पर तीसरा जो आता था यहाँ पर वो आता था हमारा गुण रस सिद्धांत। तो इसको शॉर्ट में यहाँ लिख दो कि बेसिकली हमारे जो ड्रग सबस्टांस है वो फार्माकोलॉजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताया, वो पाँच तरह की होती हैं। गुण मतलब हमको पांच चीज़ें देखनी है, कोई भी जब ड्रग सबस्टांस हमारा बनेगा उसमें पांच चीज़ें देखनी है। गुण देखना है जो क्वालिटी बताएगा उस ड्रग सबस्टांस की, रसा जो उसका टेस्ट बताएगा, फिर वीर्य है जो उसका एक्टिव प्रिंसिपल यानी कि किस सिद्धांत पे वो काम करती है वो बताएगा, फिर विपाका जो उसका डाइजेस्टिव प्रोडक्ट के बारे में बताएगा, फिर प्रभाव आएगा वो उसका एक्चुअल में एक्शन बताएगा। तो इस गुण रस सिद्धांत के अकॉर्डिंग जो हमारा ड्रग सबस्टांस है आयुर्वेद के अंदर वो हमारा कैसे काम करेगा, तो उसकी पांच प्रॉपर्टीज़ के बारे में यहाँ पे बताया गया है, गुण रस वीर्य विपाका एंड प्रभाव। तो नाम थोड़े वैसे हैं लेकिन आप याद कर सकते हो। तो यही था बेसिकली हमारा पूरा का पूरा प्रिंसिपल इसी आयुर्वेदा सिस्टम के बारे में।
पंच महाभूत हो गया, सेकंड सेकंड हमारा त्रैदोष हो गया और थर्ड हमारा हो गया गुण रस सिद्धांत। तो अगर ये क्वेश्चन आता है आप पूरा यहाँ से और यहाँ तक पूरा लिख कर आना, और अगर आपको मतलब ज़्यादा लेंदी में आता है थोड़ा आप बना बना के लिखाना। वैसे तो ये पूरा टेन के अकॉर्डिंग हो जाएगा, आपके चार पेज तो इसमें आराम से भर ही जाएंगे, चार पाँच पेज, ठीक है। तो इस तरह आप यहाँ समझ सकते हो। देन सेकंड हमारा आता है सिद्धा सिस्टम ऑफ मेडिसिन। तो ये भी कई बार हमारा आ जाता है। तो यहाँ पर देखा गया कि इसको भी ओल्डेस्ट सिस्टम बोला जाता है और कई जगह इसको मतलब लिखा गया कि ये हमारा जो है आयुर्वेदा से भी ज़्यादा पुराना है, समझ सकते हो इतनी। बाकी ये हमारा ओरिजिनेट किया गया था तमिलनाडु के द्वारा, मतलब तमिलनाडु में पहली बार ये आया था और इसको लाने वाले थे हमारे अगस्त्यार बोलते हैं, या हम इसको अगस्त्य बोल सकते हैं, और इन्हीं को जो है फादर ऑफ सिद्धा सिस्टम भी माना जाता है। अब यहाँ पर इसका प्रिंसिपल समझो, उससे पहले मैं बेसिक बात बता दूँ कि एक्चुअल में ये है क्या। अगर लॉन्ग में आता है तो आप लिख सकते हो। देखो सिद्धा सिस्टम का मानना ये है कि जो हमारे शिव जी हैं, मतलब भोले शंकर महाराज हैं, वो पार्वती जी को थोड़ा सा मतलब बता रहे थे इन दवाइयों के बारे में। तो उन्होंने बताया पार्वती जी को सारी की सारी नॉलेज, और पार्वती जी ने नंदी जी को बताया, और नंदी जी ने देन उनके एक संत वगैरह थे उनको ये इन्फॉर्मेशन दी। तो इस तरह ये जो पूरी सिद्धा सिस्टम की हमारी मेडिसिन दवाइयों की नॉलेज है वो हमारी ऊपर भगवान जी से डायरेक्टली हमारे यहाँ पर संत वगैरह लोगों के पास आई, साधु के पास आई, और देन उन्होंने इसको तमिलनाडु में मतलब ओरिजिनेट किया और उसके बाद ये अब तक चलती आ रही है। तो अगर इस कहानी के अकॉर्डिंग हम देखा जाए तो ये हमारा जो ओल्डेस्ट हो जाएगा, क्योंकि ये हमारा भगवान जी के मतलब डायरेक्ट आया है, तो ये हमारा उससे पुराना माना जाएगा आयुर्वेद में। तो ये डिबेट तो हमेशा चलती रहेगी, आप देख लो जो आपको लगे, पर दोनों में आप लिख के आ जाना कि it is the oldest system of medicine, ठीक है। तो इस तरह ये हमारा इसका मानना होता है। उसके बाद बात करें इसमें प्रिंसिपल, तो दो प्रिंसिपल पर ये हमारा काम करता है मेनली। अब देखते हैं पहला कौन सा है। तो अकॉर्डिंग टू दिस, इसके अकॉर्डिंग भी क्या है कि जो हमारा होल यूनिवर्स है, जो भी हमारी बॉडी है, वो हमारी पांच बेसिक एलिमेंट्स पे बनी हुई है। देखा गया तो काफ़ी कुछ जो आयुर्वेदा और हमारा सिद्धा उसमें काफ़ी कुछ हमारा सिमिलर है। तो आप अगर एक करके आते हो दूसरे में आप बना बना के लिख दोगे, आपको मार्क्स बहुत अच्छे मिल जाएंगे। तो इसमें भी हमारा पांच पंचम भूतम इस नाम से आता है, उसमें पंच महाभूतम है, यहाँ पंचम भूतम नाम से है। तो पंचम का मतलब यहाँ पाँच हो गया, और जो भूतम है इसका मतलब हो गया एलिमेंट्स हो गया। तो इसमें पांच हमारे इस तरह से आते हैं, earth, water, fire, sky and air. अब यहाँ पर एक और चीज़ आती है, अर्थ को यहाँ मन बोला गया है जो हमारा सॉलिड को रिप्रेजेंट करता है, वाटर को नीर बोला गया जो हमारे फ्लूइड को रिप्रेजेंट करता है, फ्लूइड वाटर आप समझ रहे हो, और अर्थ हमारी सॉलिड को रिप्रेजेंट करती है। फायर हमारी थी बोली गई यहाँ पर, ये रेडिएशन यानी कि जो धूप वगैरह से, आग वगैरह से जो रेडिएशन निकलते हैं ना, उसको डिनोट किया गया है। फिर हमारा आका, स्काई को आकाशम बोलेगा जो ईथर को डिनोट करता है यहाँ पे। देन हमारा जो एयर है इसको वायु बोला गया है जो तो हमारा गैस को डिनोट करता है। तो इस तरह से थोड़े से नाम अलग हैं, कंफ्यूज मत होना, आप इनको कर सकते हो, पर मैंने आपको ये नाम वैसे लिखने थे लेकिन ये आपको याद रहे इसीलिए मैंने ये वाले लिख दिए जो आप पहले से पढ़ते आए हो आयुर्वेदा के अंदर, तो आप इनको भी लिख दोगे तो गलत नहीं होगा आपका। उसके बाद वही बस सिंपल सी बात है कि ये अगर हमारे मतलब मेंटेन रहते हैं तो हम हेल्दी हैं, अगर इम्बैलेंस होते हैं तो हमारे में डिसीज को याद आएगी। सेकंड इसमें आता है त्रिगुणा, या इसको हम त्रिगुण बोल सकते हैं या हम त्रिदोषम। अगर ये एकदम मतलब परफेक्ट वे में है तो भाई त्रिगुण हो गए, यानी कि ये गुण हो गए हमारी बॉडी के लिए, और अगर ये इम्बैलेंस हो रहे हैं तो भाई हमारे बॉडी के लिए ये दोष हो जाते हैं। इसीलिए इनको कई जगह आपको त्रिदोषम मिलेगा, तो एक आध जगह आपको त्रिगुण नाम से भी मिलेगा। तो उसके बाद बात करें तो इसमें भी वही तीन आते हैं, कफ वाता पित्तम। तो मैंने भी इसी लय में इसमें लिखा है, मतलब ऑर्डर में, जिससे आपको याद रहे, कफ वात पित्त के बी पी।
और इसमें कफ के अंदर हमारा इसको हम कार्पम बोलते हैं, इसके अंदर वाता को हम वादम बोलते हैं, और कई जगह इसको बातम भी बोला जाता है, और पित्त पित्त को हम पिथम बोलते हैं या पित्तम बोलते हैं इसको, ठीक है। और इसीलिए ये जो हमारे पांच एलिमेंट्स हैं वो भी हमारे इसी के अंदर आएंगे, जैसे हमने आयुर्वेदा में पढ़ा था। तो जो हमारा कफ है वो हमारा कंटेन करता है अर्थ प्लस वाटर को, और अगर ये हमारा बढ़ता है तो ये लीड करेगा jaundice, heart attack, high fever, anaemia जैसी बीमारियों को। उसके बाद यहाँ पे बात करें वाता में, तो वाता हमारा स्काई एयर को डिनोट करता है। तो अगर इसमें कोई गड़बड़ी होती है तो flatulence, acidity, obesity, heart heart attack वगैरह ऐसी बीमारी कॉज करता है। और पित्त पाथम इसको फायर प्लस वाटर जो मैंने आपको बताया था, कफ में हमारा आ जाएगा ई वास और एफ डब्ल्यू, यही वाली चीज़ है जो आप यहाँ भी ऐड कर देना, ठीक है। सारा कुछ आपको सेम है। डायग्नोस्टिक मैंने थोड़ा बता दिया यहाँ पे कि इसमें जब हम किसी ह्यूमन की उसके बॉडी का कलर, उसकी पल्स वगैरह चेक करके, उसकी आवाज़ को चेक करके, टंग वगैरह को एग्जामिन करके हम उसकी बीमारी को पता लगाते हैं। एग्जाम्पल के लिए इसमें जैसे चूरन हो गए जो हमारे यूज़ होते हैं, बेसिकली भस्म वगैरह हो गए जो हमारे यहाँ पे यूज़ होते हैं। बाकी जो हमारी सिद्धा के अंदर दवाइयाँ प्रिपेयर्ड होती हैं वो बेसिकली हमारी किससे होती हैं, मिनरल और मेटल्स के द्वारा होती हैं। बाकी कुछ प्लांट्स और हमारे यहाँ पर प्लैंक नहीं प्लांट्स आएगा, प्लांट्स और एनिमल के द्वारा भी होती है, और कुछ मिनरल और मेटल जैसे हमारा हो गया यहाँ पर मरकरी हो गया, सिल्वर और हमारे सल्फर, जिंक, कॉपर, आर्सेनिक, ऐसे बहुत सारे हमारे हैं मिनरल्स जिनके द्वारा दवाइयाँ इसमें बनाई जाती हैं, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर बेसिकली समझ गए होंगे। बाकी थर्ड हमारा इसमें आता है यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन। तो देखो ये हमारा ग्रीक से आया है, मतलब ग्रीक से ओरिजिनेट हुआ था और इसको हिपोक्रेट्स जी लेकर आए थे और इसीलिए ये हमारे फादर ऑफ यूनानी सिस्टम यहाँ पे कहे जाते हैं। उसके बाद प्रिंसिपल की बात करें, इसको हम शॉर्ट में समझेंगे नहीं, प्रिंसिपल की बात करें तो ये बेसिकली दो प्रिंसिपल पे मतलब काम करता है। पहला हमारा हिपोक्रेटिक जी थे, उनकी थ्योरी थी चार ह्यूमर्स के बारे में। ह्यूमर्स हमारे एक तरह से फ्लूइड समझो बॉडी के। फिर जो पाइथागोरियन थ्योरी थी इनकी चार क्वालिटी के बेस पर मतलब ये डिनोट करना चाहते थे। तो यहाँ पर आता है कि जो हमारे चार ह्यूमर्स हैं वो है ब्लड, हमारी बॉडी के अंदर जो फ्लूइड्स हैं, ह्यूमर्स का मतलब एक तरह से आप फ्लूइड समझ सकते हो। आपको अगर याद हो तो आँख के अंदर एक्वस ह्यूमर होता है तो उसको हम फ्लूइड से डिनोट करते हैं ना, तो यहाँ पे आप ह्यूमर वर्ड से फ्लूइड समझो, यानी कि कोई फ्लूइड की बात हो रही है। तो पहला ब्लड हो गया, फिर फ्लैगम हो गया, फ्लैगम कफ वगैरह, फिर येलो बाइल तो आप जानते हो, एक येलो बाइल हो गया, एक काला बाइल हो गया, काला बाइल थोड़ा गंदा टाइप हो गया। फिर यहाँ पाइथागोरियन थ्योरी हमने चार क्वालिटी के बारे में, तो इसने इन्होंने डिनोट किया है हॉट गर्म से, कोल्ड ठंडा, मॉइस्ट थोड़ा सा गीला और ड्राई थोड़ा सा सूखा। तो इस तरह से इन्होंने डिनोट किया। बाकी ये प्रिंसिपल आप यहाँ पर सिंपल याद कर लो। अब इनके अकॉर्डिंग क्या है कि ये चीज़ें हमारी बैलेंस में रहती हैं और अगर ये हमारा बैलेंस बिगड़ता है तो डिजीज़ होगी, अगर ये बैलेंस में है तो हम सही रहेंगे, बस इतना है। अब ये चार चीज़ें हमारे चार एलिमेंट्स को डिनोट करती हैं, वो मैंने यहाँ लिख दिया है। ब्लड जो हमारा है वो हॉट होता है, आपको बताइए खून गर्म होता है, और मॉइस्ट तो भाई गीला तो है ही, ब्लड है हमारा लिक्विड है, और ये साथ में एलिमेंट्स यानी कि एयर को डिनोट यहाँ पे करता है। फ्लैगम हमारा कोल्ड है, ठंडा है, और मॉइस्ट है, गीला है। कफ है भाई गीला है और मोस्टली कफ ठंडी के टाइम पे ही वगैरह होता है, और ये हमारे वाटर को डिनोट करता है।
येलो बाइल और ब्लैक बाइल है, तो ये हमारा येलो बाइल है हॉट एंड ड्राई और ब्लैक बाइल है कोल्ड एंड ड्राई। और ये येलो बाइल हमारा फायर को डिनोट करता है और ब्लैक बाइल हमारा अर्थ को डिनोट करता है, यानी कि सॉलिड। अब ब्लैक बाइल से मतलब आप ये समझो, मतलब बाइल आपको बताया कहाँ से फीसेस की तरफ बाहर बाहर निकलता है, तो यहाँ पर एकदम अर्थ हमारा बेसिकली सॉलिड को डिनोट करता है, बहुत ज़्यादा आपको पता होगा, इसीलिए ये ड्राई है और ठंडा भी है। और ये बेसिकली कब होता है, जब डाइजेशन वगैरह हमारा बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है, सारी चीज़ बिगड़ जाती है, तब एकदम काली काली होती है, आप समझ रहे हो। बाकी येलो हमारा नॉर्मल जब चलता रहता है तो, तो ये आग को डिनोट करता है, यानी कि आपने देखा होगा ना कि भाई अगर कोई ज़्यादा तीखा खा ले, ज़्यादा गर्म खा ले, तीखा खा ले, तो कहते हैं भाई सुबह फिर आग के गोले, तो वो समझ सकते हो कि फायर, यानी कि यहाँ पे एकदम पेट अच्छे साफ हो रहा है और यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम है। तो इस तरह ये चारों हमारे डिनोट किए गए। आई होप आप लोग छोटे में ये समझ गए होंगे। फोर्थ हमारा इसमें आता है होम्योपैथी सिस्टम ऑफ मेडिसिन। तो ये हमारा एटीन सेंचुरी में डेवलप किया गया था। और होम्योपैथी का आप केवल यहाँ मैं आपको मतलब समझाऊंगा, प्रिंसिपल समझाऊंगा, बाकी कहानी आप लोग कहीं और से पढ़ लेना अगर आपको डिटेल्स में जाना हो तो। जो डिटेल्स में दो पढ़ाने थे वो मैंने पढ़ा दिया, आयुर्वेदा और सिद्धा। अब इसको वर्ड को अगर देखें तो होम्यो मतलब होता है सिमिलर और पैथो का पैथोज का मतलब होता है सफरिंग, यानी कि कोई बीमारी वगैरह है। तो इनका मतलब ये हमारा जो होम्योपैथी है ये हमारा इस सिद्धांत पे काम करता है, लॉ ऑफ सिमिलर पे, यानी कि लाइक्स क्योर लाइक। अब इसका मतलब आप ये समझो, बहुत लोगों को आपने देखा होगा जिनको मतलब सर्दी हो गई, जुकाम हो गई, तो वो गुस्से में जाकर एक कोल्ड ड्रिंक और पीते, वो कहते हैं साली ठंड को ठंड ही मारेगी, समझते हो ना। और आपने ये सुना होगा गर्मी को गर्मी खत्म करेगी, ठंड को ठंड खत्म करेगी, या आपने और भी चीज़ें देखी होंगी। आ, सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो अभी आप लोग बहुत पढ़ रहे हो 6th semester, वो है एंटीबायोटिक। तो एंटीबायोटिक में बेसिकली क्या हो रहा है कि एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को खत्म करने के लिए हम दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ले रहे हैं। तो वही सिद्धांत आप यहाँ समझ लो कि अगर कोई एक बीमारी है या किसी की वजह से अगर बीमारी हो रही है तो ये माना गया है इस वाले सिस्टम में कि उसको ठीक करने के लिए वही चीज़ हमारी लगेगी। यानी कि इसके अकॉर्डिंग क्या है कि अगर कोई मान लो एक ड्रग सबस्टांस है वो किसी बीमारी को कॉज कर रहा है, तो यहाँ पर जो इलाज होगा वो भी हमारा उसी बीमारी के द्वारा हो जाएगा। तो इसी सिद्धांत पे हमारा काम करता है होम्योपैथी वाला। जैसे एंटीबायोटिक में क्या है, ये एंटीबायोटिक किसी इन्फेक्टेड डिसीज़ को ठीक कर रहा है, तो एंटीबायोटिक हमारे बने माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, और इन्फेक्टेड डिसीज भी होती है माइक्रो ऑर्गेनिज्म से होती है। तो ये मानना है कि यहाँ पर ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म इस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्रिएट होने वाली बीमारी को खत्म कर रहा है। सेम यहाँ पर है कि मान लो कोई भी हमारी प्रॉब्लम हुई है किसी दवा से या कोई वैसे, तो अगर उसने ये बीमारी कॉज की है तो ये माना गया कि इसी दवा से या इसी जैसी कोई दवा से हमारी ये बीमारी भी ठीक हो जाएगी जो जिससे ये पैदा हुई है। तो इस तरह हमारा होम्योपैथी काम करता है। तो आपको ज़्यादा लेंथी में नहीं करना, मैंने यहाँ शॉर्ट में ये लिख दिया प्रिंसिपल। बाकी इसके प्रिंसिपल में कुछ हमारे ये टाइप्स आते हैं जिनको डिनोट किया गया, तो मैंने डिटेल्स में नहीं कराया। इंडिविजुअलाइजेशन हो गया, लॉ ऑफ सिम्प्लेक्स हो गया, principle of simplex, minimum dose, law of proving. तो इसके नोट्स आपको मिल जाएंगे वेबसाइट में, आज आपको सारे अपलोड मिल जाएंगे, ये भी मिल जाएंगे और वो भी मिल जाएंगे, तो जाके आप उनको चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन प्रिंसिपल वाला हो गया है, और अगर इसमें से एक दो भी फंस जाते हैं तो आपके बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। सेकंड हमारा आता है preparation and sterilization of Arishta and Asava वाला। तो देखो पहले हम समझते हैं कि ये चीज़ें एक्चुअल में होती क्या है। तो जो भी हमारे ये ड्रग्स हैं, गुटिका, वसमा, चूरन, अरिष्ट, असवा, लेया, ये सारे के सारे जो हमारे ड्रग्स हैं वो हमारे क्या हैं, नेचुरल ओरिजिन से हमें प्राप्त हो रहे हैं और ये हमारे आयुर्वेदिक के अंदर यूज़ किए जाते हैं, क्योंकि ये आयुर्वेदिक की फॉर्मुलेशन है। यानी कि अगर आपको आयुर्वेदिक में एग्जाम्पल लिखना हो तो आप इनको आराम से लिख सकते हो। उसके बाद इनकी प्रिपरेशन मतलब क्या है कि हम इनको प्रिपेयर कर रहे हैं, दवा की तरह बना रहे हैं। अब स्टैंडर्डाइजेशन का मतलब क्या है कि हमने दवा बना ली, उसके बाद हम इनको चेक करेंगे। अब चेक कैसे करेंगे, आपको बताया कि हमारी जो बुक है, स्टैंडर्ड बुक है, उनमें पहले से सारी की सारी बातें लिखी हैं। तो बस हमको क्या करना, हमने कोई ड्रग बनाया, ये हमने मान लो ड्रग बनाया, उसके बाद हम क्या करेंगे, बुक में जो भी इन्फॉर्मेशन लिखी है उसके साथ इसको मैच करेंगे, यानी कि मैच करेंगे, जो कोई कमी होगी तो भाई फेल हो गया, सही हो गया तो हमारा स्टैंडर्डाइज यानी कि प्योर है ड्रग। इस तरह हमारा ये काम करता है। तो क्लासिफिकेशन आप समझ लो आपके काम आएगी कि जो हमारे ड्रग्स हैं उसमें छः ड्रग्स हैं, तो उसमें जो हमारा गुटिका है वो है सॉलिड डोजेस फॉर्म। उसके बाद जो भस्मा चूरन है ये हमारे पाउडर डोजेस फॉर्म है। वैसे तो ये हमारे इसी के अंदर आ जाते हैं, लेकिन पाउडर थे तो मैंने यहाँ अलग से यहाँ पे लिख दिया आपके लिए। फिर यहाँ आता है लिक्विड डोजेस फॉर्म, जिसमें हमारे अरिष्ट एंड असबा आते हैं, ये दोनों के दोनों लिक्विड डोजेस फॉर्म है। फिर आता है सेमी सॉलिड डोजेस फॉर्म, तो ये हमारा है lehya, ठीक है। तो ये चार से पाँच चीज़ें इसमें हमारा अरिष्ट एंड असबा को हम यहाँ पे अभी समझते हैं। तो पहले नंबर पे हमारे आते हैं अरिष्ट एंड असबा। तो यहाँ पर आपको अगर लिखनी हो इनका स्टार्टिंग तो आप लिख सकते हो कि it is belong to the class of liquid dosage form, यानी कि these are दो drug substance which are liquid dosage form, इस तरह आप लिख सकते हो। बाकी ये हमारे अंदर आते हैं आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन के, तो इस तरह आप बना के लिख सकते हो। बाकी आप समझते हैं हम इसके प्रिपरेशन के बारे में। तो देखो वैसे कुछ शॉर्ट भी थी, कुछ लॉन्ग भी है, तो ये थोड़ी सी लेंथी है लेकिन सिंपल है प्रिपरेशन, इसलिए मैंने आपके लिए ये लिखा है। तो क्या करना है कि सबसे पहले आपको क्रूड ड्रग लेना है, यानी कि जो भी प्लांट वगैरह है जिससे हमको अरिष्ट बनाना है वो हमने क्रूड ड्रग लिया, हर्ब लिया और उसको हमने तोड़ तोड़ के कोर्स पाउडर में कन्वर्ट किया। कोर्स पाउडर का मतलब ये होता है कि मान लो ये कोई पत्ती है तो ये ऐसे ऐसे छोटे छोटे पार्ट्स में हो गई, बिल्कुल भी फाइन नहीं है कि महीन एकदम कर देते हैं ना, वो नहीं है, थोड़ा थोड़ा इसके दिख रहा है लेकिन ऐसे ही मतलब ऐसे ही मान लो हमने ऐसे ही इसको पीस दिया तो ये कोर्स पाउडर में कन्वर्ट हो गए। उसके बाद हम इसकी कराते हैं एक्सट्रैक्शन। अब एक्सट्रैक्शन में हम कराते हैं डिकॉक्शन। अब आपको पता होगा इसमें क्या पानी वगैरह में रख दो भाई, उसके बाद धीरे धीरे क्या हो जाएगा, जो भी इसके अंदर का कंटेंट है वो हमारा बाहर निकल जाएगा, सिंपल सी बात है। तो हम यहाँ पर पहले इसकी कराते हैं एक्सट्रैक्शन यानी कि डिकॉक्शन कराते हैं, और जब वो हो जाती है देन उसके बाद हम जो हमारा प्रोडक्ट है उसको ट्रांसफ़र करते हैं अपने फर्मेंटेशन के एक उसमें जार में। अब फर्मेंटेशन का मतलब आप समझ लो, फर्मेंटेशन होता है किसी चीज़ को सड़ाना। सड़ाना मतलब जैसे आपको पता होगा, जैसे मान लो दूध से दही बनाना है तो हम क्या करेंगे भाई, दूध में थोड़ा सा दही का वो डाल के उसको टाइम के लिए रख देते हैं। अब जो वो है हमारा बैक्टीरिया वो उसको कन्वर्ट करेगा। या मान लो जैसे आपको पता होगा ब्रेड वगैरह जो हमारे बनते हैं वो भी फर्मेंटेशन प्रोसेस से बनते हैं। और बहुत सी हमारी ऐसी दवाइयाँ थी जैसे स्ट्रेप्टोमाइसिन हमारी जो बन रही है वो स्ट्रेप्टोमाइसिन सॉइल बैक्टीरिया से बन रही है, जिसको हम बाद में फर्मेंटेशन के लिए रख देते हैं, यानी कि लॉन्ग टाइम के लिए रख देते हैं, और वो धीरे धीरे हमारा डिग्रेड होता रहता है, गलता रहता है, सड़ता रहता है, और उसके बाद हमारी नई चीज़ जो है डेवलप होती है। तो इसको बोलते हैं फर्मेंटेशन हम सिंपल। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, जो भी हमारा क्रूड ड्रग है उसको हम एक्सट्रैक्ट करेंगे और उसको हम फर्मेंटेशन का बेसल लेंगे। पहले तो फर्मेंटेशन करने से पहले हमें तैयारी करनी है कि उसको रखना कैसे है। तो हमने फर्मेंटेशन का अपना मान लो एक ऐसा बेसल ले लिया, कोई भी एक कंटेनर ले लिया, उसमें हमने ये सारी चीज़ अपनी डाल दी जो भी हमारा क्रूड ड्रग था। उसके बाद हम उसमें शुगर ऐड करेंगे, जैगरी ऐड करेंगे, एक सब्सटेंस होता है, शहद ऐड करेंगे, और उसके बाद कुछ और एडिटिव ऐड करेंगे जो एज अ प्रिजर्वेटिव काम करेंगे।
प्रिजर्वेटिव इसलिए कि वो ड्रग हमारा मतलब बिल्कुल ही ख़त्म ना हो जाए। तो ये सारी चीज़ें हम इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद हम अपने जो बेसल है उसको क्लोज कर देंगे ईर सन लीड के द्वारा। तो ये ऐसी होती है, मान लो इसके ऊपर हमने रख दिया ढक्कन, लीड मतलब ढक्कन। उसके बाद हम जो साइड है ना किनारी, इस पर कोई क्ले लगा देंगे मिट्टी, और चारों तरफ से हम मिट्टी लगा के इसको मतलब बिल्कुल सील प्रूफ कर देंगे, एयर प्रूफ, यानी कि बिल्कुल ही क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा, ये बाहर का कुछ भी इसके अंदर नहीं होगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, या तो इसको एक ऐसी जगह रख दो जिसमें कांस्टेंट टेम्परेचर हो, पर ऐसी जगह तो मोस्टली मिल नहीं पाती है, या तो आप इंक्यूबेशन में रखो, तो इतना टाइम तो ज़्यादा लंबे समय तक रखना है तो भाई कितना आप बिजली को ख़त्म करोगे। इसीलिए एक होता है हीप ऑफ पैडी, यानी कि धान का जो ढेर होता है ना, उस धान के ढेर के अंदर इसको बहुत ही अंदर मतलब दबा के रख दिया जाता है, और उससे क्या होता है, धान के अंदर जो होता है ना टेम्परेचर मेंटेन रहता है, कांस्टेंट रहता है। तो बस उसमें रख देंगे हम स्पेसिफिक टाइम के लिए, यानी कि काफ़ी लंबे समय तक के लिए, या हर ड्रग का थोड़ा थोड़ा अलग होता है, तो जो भी टाइम हो उस टाइम के अकॉर्डिंग हम इसको रख देते हैं। और धीरे धीरे अब उसमें क्या हो जाएगी, फर्मेंटेशन शुरू हो जाएगी, हमारा गलना वगैरह सब शुरू हो जाएगा। फिर जो भी टाइम आपको पहले से पता होता है उस टाइम के बाद आप उसको ओपन करोगे। ओपन करने के बाद आप उसको चेक करोगे, यानी कि फर्मेंटेशन हो रही है कि नहीं हो रही है, हमारा प्रोडक्ट गल रहा है कि नहीं। अगर नहीं हो रही होगी तो दोबारा पैक करके पूरा रख देंगे, और अगर हो जाती है देन हम अपने नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। तो नेक्स्ट स्टेप में हमको क्या करना है, डिकेंट द फ्लूइड। अब डिकेंट का मतलब क्या होता है, ये मान लो जो भी हमारी फर्मेंटेशन के बाद पूरा हुआ तो वो हमारा लिक्विड फॉर्म है, तो उसको हम क्या करेंगे, एक अलग प्रोडक्ट में डालेंगे, यानी कि एक अलग कंटेनर में डालेंगे। और उसके बाद हम उसको क्या करेंगे, जो भी उसके सॉलिड है उनको हम अलग छोड़ देते हैं। उसके बाद हम उसको फिल्टर कर लेंगे, क्योंकि हमको क्या चाहिए, फ्लूइड चाहिए। क्योंकि आपको पता है जब इतने टाइम तक कोई चीज़ रखी रहेगी तो जो भी सारा मटेरियल है वो हमारा फ्लूइड लिक्विड के अंदर ही आ जाएगा। और फ्लूइड में बेसिकली चीज़ें हमारी आ क्या रही हैं, यहाँ पर शुगर, जैगरी, हनी, यही सारी चीज़ें हमारी फ्लूइड के अंदर आ रही हैं। तो इन्हीं सब में वो चीज़ हमारी पूरी फर्मेंटेशन हो गई ये सब। और अगर आप लोग ध्यान दें तो फर्मेंटेशन के लिए जो हमारा हनी, जैगरी, शुगर है, ये एक तरह से बहुत ही अच्छे क्या होते हैं, कल्चर मीडिया की तरह भी काम करेंगे। तो हम उसको एक बार फिर से क्या करेंगे, फ्लूइड को मतलब पूरा डिसेंट यानी कि उसको अलग करके जो भी सॉलिड रेजिड्यू है उनको हम बाहर निकाल देंगे, फिल्टर कर देंगे। उसके बाद जो भी हमारा बचा कुचा है उसको हम दो से तीन दिन के लिए रख देंगे। और उसके बाद हमारा जो है उसको हम एक बार बॉयल करेंगे। बॉयल इसलिए करेंगे कि अब उसके अंदर जो भी बैक्टीरिया वगैरह जो भी चीज़ है वो हमारी खत्म हो जाए, और अब जो हमारी चीज़ है, जो हमारा डिसेंट यानी कि जो हमारा मेन चीज़ हमको मिल गया है ड्रग, वो दोबारा से फर्मेंट ना हो, फर्मेंटेशन उसकी दोबारा यानी कि वो गले शराब ना हो, प्रिजर्व रहे। उसके बाद हम उसको फिल कर लेंगे बोतल में और उसको दोबारा सील करके रख देंगे। और हमारा यहाँ पर जो ये है अरिष्ट है वो हमारा एकदम क्या हो जाएगा, तैयार हो जाएगा। तो इस तरह हमको ये ड्रग सब्सटेंस यहाँ पर मिलता है। आई होप आपको एकदम क्लियर हो गया होगा। अब हमारा नेक्स्ट इसमें आता है प्रिपरेशन ऑफ अस्वा। तो अस्वा जो हमारा है वो भी हमारा इसी तरह प्रिपेयर किया जाता है, बस इसमें एक कमी होती है क्या कि इसमें भी हम क्या करेंगे, अपना क्रूड ड्रग लेंगे या हर्ब लेंगे या कोई भी इसको हम फॉर्म कोर्स पाउडर में कन्वर्ट करेंगे। उसके बाद जो हमारे ये कोर्स पाउडर बन जाएगा ना, इसको हम यहाँ एक्सट्रैक्ट नहीं करेंगे, इसको डायरेक्टली हम क्या करेंगे, अपने फर्मेंटेशन वेसल में डाल देते हैं, यानी कि एक्सट्रैक्शन की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली फर्मेंटेशन वेसल में डाल दिया।
शुगर ची शुगर जैगरी हनी ये चीज़ें मिलाएंगे, प्रिजर्वेटिव थोड़ी सी मिलाएंगे, फिर उसके बाद क्लोज करके इसको रख देंगे। कहाँ पे रखेंगे, हीप ऑफ पैडी, यानी कि धान के ढेर में अंदर रख देंगे कुछ स्पेसिफिक टाइम के लिए। और उसके बाद जब ये पूरा रखा रहेगा फिर कुछ टाइम बाद जो इसका फिक्स टाइम उसका ओपन करेंगे, एग्जामिन करेंगे हुई कि नहीं, अगर नहीं हुई तो फिर से रख देंगे, अगर हो गई है तो उसके बाद हम उसको डिकेंट करेंगे, यानी कि जो भी लिक्विड है उसको हम अलग कर लेंगे सॉलिड वाले पार्ट से, और जो फ्लूइड है उसको फिल्टर करेंगे, फिर कैप्ट करेंगे दो तीन दिन के लिए, बॉयल करेंगे, और जो भी है बॉयल करके क्या हो जाएगा वो उसमें दोबारा फर्मेंटेशन नहीं होगी और उसको बोतल में फिल करके बाहर निकालेंगे। तो इसी तरह हमारा ये असबा भी बनता है। तो आप लोग यहाँ मैनेज कर लेना, मैंने एक में यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। तो ये हमारी होगी इसकी प्रिपरेशन। अब समझते हैं हम स्टैंडर्डाइजेशन क्या है, कैसे है। तो यहाँ पर अरिष्ट एंड असबा दोनों का ही लगभग सेम होता है, तो क्या है समझ लेते हैं। बोथ आर क्लियर लिक्विड, दोनों के दोनों क्लियर लिक्विड होते हैं, कोई भी फॉर्म वगैरह ऊपर मतलब झाग वगैरह बिल्कुल नहीं बनता है। उसके बाद इसमें एरोमेटिक और अल्कोहलिक ऑर्डर होता है, टेस्ट फ्लेवोनॉइड जैसा होता है, कलर ब्लैक और डार्क ब्राउन होता है, ऑर्डर एरोमेटिक है जो पहले ही बता दिया, पीएच लगभग तीन और डेढ़ तक ऊपर नीचे हो जाता है, स्पेसिफिक ग्रेविटी लगभग ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस होती है, विस्कोसिटी थ्री पॉइंट फाइव और अल्कोहलिक कंटेंट पंद्रह परसेंट। ये चीज़ें आपको याद करनी पड़ेंगी, थोड़ा सा याद कर लेना, बाकी कॉग्नोसी वगैरह आप पहले पढ़ चुके हो तो बस आपको थोड़ा सा इसको याद करना पड़ेगा। देन हमारा सेकंड इसमें ड्रग आता है भस्मा के बारे में, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट है। अब जो भस्मा है हमारा वो पाउडर डोजेस फॉर्म है, ये आप यहाँ लिख देना। बाकी इसको जो है कैल्सिनेशन की प्रोसेस से निकाला जाता है। अब कैल्सिनेशन किसकी करते हैं, हम मेटल्स की करते हैं, मिनरल्स की करते हैं और एनिमल प्रोडक्ट की करते हैं। अब कैल्सिनेशन होती कैसे है, तो हमारा जो भी सॉलिड का मटेरियल है उसको हम एयर में यानी कि खुले में हीट कराएंगे और हीट करा के क्या होगा, उसका जो ओरिजिनल फॉर्म है वो चेंज हो जाएगा और उसी हमारी कैल्सिनेशन हो जाती है। अब इसको कैसे प्रिपेयर करते हैं वो हमारे लिए मेन है। तो यहाँ पर वैसे तो दो मेथड दिए थे, मैंने एक लिख दिया, वो भी शॉर्ट में लिख दिया, आप इसको समझ लेना कैसे करते हैं कि इसमें हम प्योरीफिकेशन की प्रोसेस होती है, मतलब मेनली हमारा इसमें क्या है प्योरीफाई करना है, क्योंकि मेटल्स थोड़े बहुत क्या होते हैं आपको पता है टॉक्सिक होते हैं। तो बस हमको यहाँ प्योरीफाई करना है। तो प्योरीफाई कैसे करेंगे, हम उसको हीट करेंगे और हीट करने के बाद हम उसको एक स्पेसिफिक लिक्विड यानी कि ड्रग के लिए कुछ कुछ फिक्स लिक्विड्स होते हैं, तो हीट करने के बाद हम उस लिक्विड में उसको घोल देंगे, मिक्स कर देंगे और उसके बाद उसकी जो भी टॉक्सिसिटी है वो हमारी रिमूव हो जाएगी और उनको हम एज अ भस्म यूज़ कर सकते हैं। अब भस्म आप उनको अगर वैसे देखो कि भाई भस्म कर दूंगा, भस्म का मतलब क्या है कि मान लो कोई भी आपका मिनरल मेटल है उसको जब आप आग लगाओगे तो आग लगाने के बाद जो आपकी राख सी बचती है उसी राख को हम एक लिक्विड में डालने के बाद हमारा जो निकल के आएगी राख ड्राई वगैरह करने के बाद वो हमारी भस्म कहलाती है। यानी कि जो आप चूल्हे वगैरह में जलाते हैं राख बचती है उसी को एक्चुअल में भस्म बोला जाता है, ठीक है। तो यही हमारी होती है। बाकी इसका स्टैंडर्डाइजेशन कैसे करेंगे तो कलर लगभग ये ग्रे कलर में होती है मोस्टली, आपने देखा होगा जो कोई भी आग लगती है वाइटिश कलर में भी कुछ आती है, येलो कलर में भी होती है, ब्लैक कलर में भी होती है। तो ये अलग अलग कलर होते हैं ड्रग के अकॉर्डिंग। उसके बाद बात करें तो ये हाईली स्टेबल होती है, यानी कि ये ऐसे बनी होती है कि लंबे समय तक रखी रहेगी, कभी ये खराब नहीं होती है। उसके बाद बात करें कि मान लो इन चारों में से जो कोई भी कलर की वो बनती है ना, फिर उसका कलर चेंज नहीं होगा, वो अपने ओरिजिनल कलर जो एक बार बन गया उसी कलर में वो हमेशा रहती है। एग्जाम्पल जैसे हमारी शंख भस्मा हो गई। थर्ड थर्ड हमारे इसमें आता है चूरन वाला, ये आप देख लेना, शॉर्ट में मैंने बता दिया, आपको कर लेना। थर्ड हमारा आता है चूरन के बारे में। तो चूर्ण भी हमारा क्या है, पाउडर डोजेज फॉर्म है। अब ये बेसिकली क्या करता है, या तो सिंगल फॉर्म में हो सकता है या कॉम्बिनेशन में हो सकता है। अब इसको बनाने का जो तरीका है वो बहुत ही सिंपल है। क्या करना है आपको, पहले ड्रग लेना है मेन जो है, उसके बाद जो भी इसके इंग्रीडियंट वगैरह है वो आपको लेने हैं सेपरेटली अलग अलग, सबको आप सुखा लो, फिर सबको आप पीस के फाइन पाउडर में कन्वर्ट करो, क्योंकि चूरन नाम से समझ आ रहा है एक फाइन पाउडर होगा। उसके बाद उन सबको आप अलग अलग मैस नंबर एट्टी में क्या करो, मतलब छान लो अच्छे से, और उनका एक यूनिफॉर्म पार्टिकल साइज आ जाएगा। उसके बाद ये बहुत ही ज़्यादा महीन हो गया, आप समझ सकते हो, बहुत ही पतले हो गए। इसके बाद उसके बाद जो कोई भी ड्रग पार्टिकल है उनको आप मिक्स कर दो, जो भी अलग अलग चीज़ें होती हैं, जो आप छोटे पार्ट है खुद से मिक्स कर लो। लाइट चली गई है बट अब तो हो ही गया काम। तो यहाँ पर आप उसको मिक्स कर लो, यूनिफॉर्म पाउडर आपका बन जाएगा और वही आपका एक्चुअल में चूरन कहलाएगा। इसको स्टैंडर्डाइज कैसे करेंगे तो पीएच लगभग सात से ग्यारह तक होती है और एस वैल्यू लगभग जो बेस्ट मटेरियल वाला होता है ना, आपको पता है रेजिड्यू बचता है, वो लगभग फोर पॉइंट सेवन होती है, थोड़ी बहुत ऊपर नीचे। फिर अल्कोहलिक सॉल्यूबल लगभग seven point zero seven, density zero point one से जीरो पॉइंट सेवन, स्टेबल एक साल तक रहता है। और मतलब ये प्रॉपर्टीज़ है, ये आप पढ़ लेना, तो पता है फ्री फ्लोइंग प्रॉपर्टीज़ होती है इसकी, और मॉइस्ट इसको बिल्कुल भी नहीं कर सकते। एग्जाम्पल हमारा सुदर्शन चूर्ण हो गया। तो ये थी हमारी सारी की सारी बातें इसी Indian systems of medicine के बारे में। अब दो और रह गए ड्रग, उनकी आप पढ़ लेना कैसे क्या है उनको, मतलब अगर इसमें चार हैं आप चाहो तो पढ़ लेना। तो आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी, सारा कुछ आपको समझ आ गया होगा। अब आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं आपसे बहुत नेक्स्ट वीडियो में, तब तक friend thank you, take care and आप सभी लोग अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।